नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपको मेरे चैनल में फिर से एक बार। मैं हूँ आपकी वही अंजलि। मंजिलें तेरे अलावा भी कई हैं, लेकिन जिंदगी और किसी राह पे चलती ही नहीं। जी हाँ, आपने सही सुना, हम आज के डेली राशिफल की बात कर रहे हैं। सबसे पहले आज इनका बर्थडे है या एनिवर्सरी है, उनको मेरी तरफ से ढेर सारी गुड विशेस। तो चलिए अब शुरू करते हैं। मोहब्बत के नाम पे दीवाने चले आते हैं, शमा के पीछे परवाने चले आते हैं। तुम्हें याद ना आए तो चले आना मेरी मौत पर, उस दिन तो बेगाने भी चले आते हैं। तमन्ना ये है बस एक बार आए, चाहे मौत आए चाहे यार आए। आप लोग भी अपने प्यार को याद करते हो जो आपको छोड़कर चले गए हैं। आप दिन रात उनके बारे में सोचते ही रहते हो कि या वो तो वापस आ जाए या फिर मौत आ जाए। पर हिम्मत मत हारिए, आपकी जिंदगी एक नया मोड़ जरूर लेगी। अंदर से तो कब के मर चुके हैं हम, ए मौत तू भी आजा, लोग सबूत मांगते हैं। जमीन पर रहकर आसमां छूने की फितरत है मेरी, पर गिराकर किसी को ऊपर उठाने का शौक नहीं मुझे। आप भी कभी किसी को नीचा दिखाकर अपने आप को ऊंचा होने का दर्जा नहीं देते, और जो ऐसा करता है वो लोग आपको बिल्कुल पसंद नहीं होते। अपने वजूद पर इतना ना इतराए जिंदगी, वो तो मौत है जो तुझे मोहलत देती जा रही है।
सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि आज आपके लिए लकी कलर रहने वाला है गुलाबी यानी कि पिंक, और शुभ अंक यानी कि लकी नंबर रहने वाला है नंबर छः। आज का दिन है जो आपके लिए व्यवसायिक परियोजनाओं के विस्तार हो सकता है, यानी कि आज अपने बिजनेस को बहुत ही बड़ा चढ़ाने का प्लानिंग बना सकते हैं। आज सफल भी हो सकती है अगर आप शुरू करते हैं। आप अपनी क्रिएटिव आइडिया से कुछ बहुत ही बढ़िया रिजल्ट पा सकते हैं। इसी के साथ ही आपको वजन के काम करने में थोड़ी सावधानी बरतनी होगी। जैसे कि अगर आप कोई मजदूर हैं तो अगर आपको कोई चीज़ भारी उठानी पड़ती है तो उससे आज आपको परेशानी हो सकती है किसी भी प्रकार की। बाकी का दिन आपके लिए काफ़ी लाभदायक साबित हो रहा है। कुछ लोगों को अपने किसी खास मित्र के जरिए नए जॉब या बिजनेस के ऑफर भी मिल सकते हैं आप में से कुछ लोगों को। इसी के साथ ही आज जो अपने आइडियाज़ हैं उनको खोलकर आप बताइए तो आपको बहुत ही ज़्यादा इजाफा हो सकता है। आज कुछ दिक्कतों का सामना भी करना पड़ेगा है, लेकिन इसी के साथ ही आपका जो नज़रिया है वो पॉजिटिव बना ही रहेगा। बहुत सारी मुश्किलें आप हल कर सकते हैं अपने इस पॉजिटिव नज़रिए से। साथ ही साथ में इससे आपके कामों में भी कोई विघ्न नहीं आएगा, सारे काम समय पर कंप्लीट होते चले जाएंगे। आपका जो भावुकता की बजाय व्यवहारिक दृष्टिकोण आपकी तरक्की में मददगार साबित हो सकता है। बल्कि जहां पर दिल से सोचना चाहिए दिल से कीजिए, और जहां पर दिमाग से करना चाहिए दिमाग से काम ले। तो इन चीज़ों का जो बैलेंस है आज आपको बनाकर रखना पड़ेगा।
लेकिन किसी भी प्रकार के नए इन्वेस्टमेंट को आज आपको टालना होगा, इन्वेस्टमेंट मत करें, क्योंकि धन से रिलेटेड कुछ नुकसानदायक स्थितियाँ बनी हुई है। भाइयों के साथ चल रहे किसी संपत्ति या फिर बंटवारे से रिलेटेड बहस हो सकती है तो इस चीजों को आपको ध्यान में आज रखना होगा। आज का दिन आपके लिए कुछ नई जिम्मेदारियों का भी रहेगा। आज कुछ नया शुरू करें, आज लोगों में आपका प्रभाव दिखा रहेगा। कुछ कामों में आपको काफी सकारात्मक परिणाम देखने को मिलेगा। आप कामों के परिणामों को लेकर निश्चिंत रह सकते हैं, यानी कि चिंता मत कीजिए, जो परिणाम निकलेगा वो आपके हित में ही होगा और यकीन मानिए बेहतर होगा। आपके लिए दिन पूरी तरह से ऊर्जा से भरा रहेगा। आप काफी ज्यादा जो समय है अपने परिवार वालों के साथ स्पेंड कर पाएंगे, बहुत ही आप जो है पॉजिटिव फील कर पाएंगे। आपको ज्यादा देर लैपटॉप या कंप्यूटर पर काम करने से बचना चाहिए, खास आज के दिन। आज किसी आर्थिक समस्या के हल हो जाने से सुकून मिलेगा और हाँ, किसी धार्मिक स्थल पर जाने से मानसिक शांति भी मिलेगी। दोबारा से अपने आप को तरोताजा महसूस करवाएंगे। अपनी ऊर्जा का भरपूर उपयोग करना होगा। कभी-कभी आपका ध्यान कुछ गलत कामों की ओर प्रेरित हो ही जाता है, जिसकी वजह से समाज में अपयश और मानहानि हो सकती है। याद रखिए, आपकी इमेज सबसे इंपॉर्टेंट है, इसलिए वही करें जो पॉजिटिव है, वरना आपके जो लोग हैं बहुत ही बातें करेंगे आपके बारे में। अपने विचारों को पॉजिटिव बनाए रखना होगा और हर काम को पॉजिटिव ही रखना होगा। आगे बढ़ते और बात करते हैं आज के बिजनेस और करियर की, तो वो कहता है कि कार्यक्षेत्र में अभी उपयुक्त बदलाव आने की संभावना नहीं है, इसलिए प्रेजेंट टाइम में जैसे माहौल चल रहा है उसी पर अपना ध्यान केंद्रित करना होगा। ये समय इन्वेस्ट करने के लिए आपके पक्ष में रहेगा। साथ ही बाहरी गतिविधियां आपके लिए फायदेमंद साबित हो सकती हैं आप में से कुछ लोगों के लिए। इसी के साथ साथ जो है आज आपके काम आज काफी सुविधाजनक तरीके से कंप्लीट हो पाएंगे, यानी सिस्टमैटिकली जैसा कि आपने मैनेज किया था। आपको काम का तनाव तो नहीं हो पाएगा। व्यवसायिक गतिविधियों में परिवार के वरिष्ठ जनों की सलाह जरूर लीजिएगा। बड़ों की सलाह से काम काफी फायदेमंद साबित होगा। आज काम में बढ़ोतरी दिखेगी, तेजी दिखेगी। लेन देन से रिलेटेड कामों में बहुत ही ज्यादा फायदा देखने को आज आपको मिल सकता है। करियर के लिहाज से दिन बढ़िया रहेगा। नए जॉब अगर आप सर्च करना चाहते हैं जरूर कीजिए, बहुत ही जल्द आपको जॉब मिल सकती है। और जो लोग जॉब पहले से कर रहे हैं उनके लिए जो टारगेट है वो कंप्लीट करना थोड़ा मुश्किल हो सकता है। जरा अपने फोकस कीजिए और इधर उधर की बातों पर ध्यान मत दीजिए, तो आप अपनी टारगेट को ठीक समय पर कंप्लीट कर पाएंगे। आपके काम आसानी से बाकी के कंप्लीट होते चले जाएंगे। बस घर का काम घर पर रखिएगा और जो दुकान का काम है दुकान पर ही रखिएगा, तो ज़्यादा बेटर रहेगा।
चलिए अब आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं आज के लव लाइफ के बारे में। तो आज आपकी जो लव लाइफ है वो कह रही है कि बच्चों से रिलेटेड कोई शुभ सूचनाएं आपको मिल सकती हैं, जैसे कि उसका उनका जो है रिजल्ट आ सकता है, जिसकी वजह से जो है खुशी का माहौल बना रहेगा। मेडिकल के जो स्टूडेंट हैं उनको बहुत ही बढ़िया रिजल्ट देखने को मिलेगा और घर में मेहमानों के आगमन से भी वातावरण जो है खुशनुमा बनता ही चले जाएगा। आज कोई पुरानी यादें भी ताज़ा कर सकता है आप में से कोई। आपको साथ ही साथ वक्त गुजारने का भरपूर मात्रा में समय मिल सकता है, इसका फायदा उठाइए। कुछ लोगों को कोई आश्चर्यजनक सूचना भी मिल सकती है जो आपको काफी ज्यादा हैरान कर देगी। यकीन मानिए वो सूचना जो है काफी बढ़िया ही रहेगी, जिससे आप चौंक जाएंगे। पारिवारिक वातावरण बाकी खुशनुमा बना हुआ है, नज़दीकियां आप दोनों में बढ़ती जाएंगी, मेल मिलाप बहुत ही बढ़िया रहेगा। कहीं पर प्रोग्राम भी हो सकता है, वहां पर आपको जाना पड़ सकता है। आज आपको अपने जीवन साथी से पूरा समर्थन, पूरा सहयोग मिलने की आशा है और ये आशा आपकी रंग लाएगी, आपको ज़रूर उनका सपोर्ट मिल पाएगा। तो ये थे हमने बात की अभी लव लाइफ की। तो अब चलते हैं, आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं आज के हेल्थ के बारे में। तो आज आपका स्वास्थ्य कहता है कि स्वास्थ्य जो है मोस्टली आज काफ़ी लोगों का ठीक रहेगा, लेकिन मौसम के विपरीत खान पान की वजह से पेट में किसी तरह की दिक्कतें उत्पन्न हो सकती हैं। हो सकता है कि आज आपने कुछ ज़्यादा ही भारी खा लिया हो, जिसकी वजह से जो है पेट आपका गड़बड़ा सकता है, गैस भी हो सकती है। साथ ही साथ में पेट दर्द की शिकायत आप में से कुछ लोगों को ज़्यादा हो सकती है, इसलिए खाने पीने की चीज़ों पर आज आपको ध्यान देना होगा। आज सेहत के मामले में जो है सितारों का साथ तो मिलेगा ही मिलेगा, साथ ही जो है आज आप में से कुछ लोगों को आंखों में दिक्कत आ सकती है। आंखें ज़रा चेक करवाइए, हो सकता है कि आज आपकी आंखों में कुछ चला गया हो जिसकी वजह से आपको प्रॉब्लम हो सकती है। बल्कि हेल्थ में कोई भी चीज़ नज़रअंदाज मत कीजिएगा, बाकी का स्वास्थ्य आप लोगों में से सब लोगों का ठीक रहेगा, चिंता मत कीजिएगा, ध्यान रखिएगा। चलिए बात करते हैं आज के उपाय की। तो उपाय कहता है कि आज आपको गुप्त रूप से हर एक चीज़ करनी चाहिए। गुप्त रूप से दान करें, जैसा कि मैं हमेशा कहती हूँ, और घर में कबाड़े का सामान, पुराना टूटा सामान बाहर निकाल दें तो बहुत अच्छा रहेगा। तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे हो तो लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। धन्यवाद।